नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको आटे के मालपुआ बना के दिखाने वाली हूँ, जिन्हें आप आसानी से घर पे बना सकते हो और वो टेस्ट में भी बहुत अच्छे बनते हैं। मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी सिंपल सी रेसिपी बनाऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
तो मैंने यहाँ आटे के मालपुआ की चाशनी बनाने के लिए 100 ग्राम चीनी ली है, तो आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी ले सकते हो। और उसके बाद मैंने यहाँ एक वाटी घी लिया है मालपुआ तलने के लिए, तो आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, मगर घी में मालपुआ बहुत अच्छे बनते हैं। फिर उसके बाद मैंने यहाँ 2 cup gehu ka aata लिया है। फिर मालपुआ का डो बनाने के लिए एक वाटी दूध लिया है, फिर स्वाद अनुसार नमक लिया है और 2 चम्मच नींबू का रस लिया है और 2 चम्मच ilayachi powder ली है। फिर आपको मालपुआ का डो बनाने के लिए एक बाउल लेना है और उसमें आपको गेहूं का आटा डालना है। फिर उसके बाद आपको उसमें दूध डालना है, तो आपको इसमें दूध थोड़ा-थोड़ा डालना है और इसका डो बनाना है और आपको इसको अच्छे से फेंटना है। तो आपको इसमें एक भी आटे की गांठ नहीं रहने देनी है। तो इसके लिए आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इस आटे का डो बनाना है। तो आप थोड़ा-थोड़ा दूध डाल सकते हो। तो इसके लिए आप अपने हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर आपको ऐसे थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इस आटे को ऐसे फेंटना है। फिर उसके बाद आपको इसमें एक आधा चम्मच ilayachi powder डालनी है। तो आपको ऐसे एक भी गांठ इसमें नहीं रहने देनी है। तो अभी हमारे मालपुआ का डो यहाँ तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, आपको इस मात्रा में मालपुआ का डो बनाना है। तो अभी हम मालपुआ के लिए चाशनी बनाते हैं। तो मैंने मालपुआ की चाशनी बनाने के लिए गैस पे बर्तन रख दिया है। तो हमें सबसे पहले इसमें चीनी डालनी है। तो मैंने चीनी 100 ग्राम ली है, तो आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी ले सकते हो। तो उसके बाद आपको इसमें पानी डालना है और इसे आपको अच्छे से उबाल लेना है जब तक ये चीनी पानी में अच्छी तरह से ना घुले। तो अभी हमारा पानी भी यहाँ उबलना शुरू हो गया है और चीनी भी इसमें घुल चुकी है। तो उसके बाद हमें इसमें 2 चम्मच नींबू का रस डालना है ताकि ये जो चाशनी होती है वो ना जमे। फिर उसके बाद हमें इसमें 1 चम्मच ilayachi powder डालनी है। फिर उसके बाद इस चाशनी को अच्छे से उबालने देना है। तो अभी हमारी चाशनी यहाँ उबलनी शुरू हो गई है। तो अभी हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है। तो अभी हम मालपुआ तलते हैं।
तो मैंने यहाँ गैस पे बर्तन गर्म होने के लिए रख दिया है। तो उसके बाद मैं इसमें घी डालती हूँ। फिर अभी हमारा घी भी गर्म हो चुका है। तो अभी हमें इसमें मालपुआ डालने हैं। तो ये देखिए, आपको ऐसे मालपुआ का डो लेना है और आपको ऐसे इसमें मालपुआ डालने हैं और इन्हें आपको दोनों तरफ से ब्राउन होने तक तलना है। तो आप गैस को मीडियम आंच पे रख के इन्हें तल सकते हो। तो बहुत ही अच्छे मालपुआ बनते हैं। तो आप एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करें घर में। तो आपको ऐसे दोनों तरफ से ब्राउन होने तक इन मालपुआ को तलना है। तो अभी हमारा मालपुआ तल के यहाँ तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसे निकाल लेती हूँ और आपको इस मालपुआ को गरम-गरम ही छाछनी में डालना है, तभी ये छाछनी को सूख लेता है। और आपको सारे मालपुआ बनाने हैं और इस छाछनी में आपको 15 या 20 मिनट तक ऐसे ही भिगो के रखने हैं। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में मालपुआ बना सकते हो। तो आपको ऐसे मालपुआ बनाने हैं। तो आप ऐसे ही आसानी से घर पे आटे के मालपुआ बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो thanks friends watching my video.